Hello दोस्तों, welcome to dishanteducation। और मैं ये वीडियो लाया हूँ आपको एक नई वैकेंसी के बारे में बताने के लिए, जो कि काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। तो हम बिना कोई टाइम वेस्ट किए इसके सारी मेन डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए न्यू वैकेंसीज़ के अपडेट के लिए, और वीडियो को आखिर तक देखें। हम शुरू करते हैं। ये जो वैकेंसी है ये राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स लिमिटेड की तरफ से है। इसमें जो है मैं आपको वैकेंसी की details, eligibility criteria, qualification, salary details, selection process और अप्लाई कैसे करना है ये सब बताऊंगा। तो अगर हम वैकेंसी की डिटेल की बात करते हैं तो ये जो वैकेंसी है ये राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइज़र लिमिटेड RCFL की तरफ से रिलीज़ हुई है notification. और ये जो है ये graduate apprentice, technician apprentice and trade apprentice की पोस्ट के लिए है। इसमें जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो 396 वैकेंसीज होने वाली हैं। लास्ट डेट की बात करें तो 14 तारीख 8वां महीना 2022 लास्ट डेट होगी इसके लिए, तो आप लास्ट डेट से पहले अप्लाई कर देना। वैकेंसीज़ की अगर डिटेल करें तो ग्रेजुएट अप्रेंटिस में 150 वैकेंसीज होंगी, टेक्नीशियन अप्रेंटिस में 110 और ट्रेड अप्रेंटिस में 136 वैकेंसीज होंगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में एज लिमिट की अगर हम बात करें तो candidate upper age limit for all the above mention vacancy are 25, ठीक है। तो अपर एज लिमिट जो है 25 होगी और कैलकुलेट की जाएगी 1 तारीख चौथा महीना 2022 तक, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए कैंडिडेट के पास डिग्री होनी चाहिए किसी रिलेवेंट फील्ड में, 50% मार्क्स होने चाहिए और बेसिक इंग्लिश नॉलेज नेसेसरी है। टेक्नीशियन अप्रेंटिस की बात करें तो कैंडिडेट के पास डिप्लोमा होना चाहिए रिलेवेंट फील्ड में और मिनिमम परसेंटेज 50 होना चाहिए। ट्रेड अप्रेंटिस की बात करें तो कैंडिडेट जो 10th पास होना चाहिए और साइंस एंड मैथमेटिक्स के साथ 10th+2 system of education. Salary की बात करते हैं तो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट जो है उनको सैलरी मिलेगी 5 से 9 हज़ार के बीच पर मंथ उनके बोर्ड के रिस्पेक्ट में, ठीक है। And the stipend applicable to apprentice as per notification date 25 तारीख 9वां महीना 2019 और ministry of skill development and entrepreneurship will be applicable. तो आपको जो स्टाइपेंड है सभी अप्रेंटिस पे एप्लीकेबल होगा, ठीक है। और जो notification की डेट है उन 25 तारीख 9 महीना 2000 तारीख 2019 ministry of skill development and entrepreneurship की वो एप्लीकेबल होगा। एंड उन्होंने ये भी मेंशन किया है कि अप्रेंटिस जो ट्रेनीज़ हैं उनको और कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा सैलरी के अलावा, ना ही अलाउंसेस मिलेंगे, सिर्फ और सिर्फ सैलरी मिलेगी उनको। अगर हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं तो the merit list जो है वो जो आपने परसेंटेज सिक्योर की हैं उसके अकॉर्डिंग बनेगी, आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के according. And the candidate from the merit list will be called for document verification. तो आपकी मेरिट लिस्ट में अगर नाम आए तो फिर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉल किया जाएंगे।
And a merit list will be drawn in the order of the percentage, ठीक है, ये तो हो गया। अप्लाई कैसे करना है ये बता दूँ। सबसे पहले आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, RCFL website पे, ठीक है। वहाँ पे आपको के अप्लाई टॉप पेज पे, वहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना होगा। एंड आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना ज़रूरी है पोर्टल पे। पहला, candidate aspiring for trade apprentice self register. अगर ट्रेड अप्रेंटिस के लिए आप कर रहे हैं तो आपको ये जो पोर्टल है इनके पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन कराना होगा, जो कि है apprenticeshipindia.org/candidate registration। और अगर आप टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए कर रहे हैं तो आपको रजिस्टर्ड कराना होगा mhrdnats.gov.in, इस पर आपको कराना होगा। Candidate aspiring for graduate apprentice such as BA, BCom, BSc, BBA graduation with economics will be registered after joining। और जो भी कैंडिडेट हैं जो ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए अप्लाई कर रहे हैं, BA, BCom, BSc, BBA graduation वाले, इकोनॉमिक्स के साथ ग्रेजुएशन वाले, ये इन सब का रजिस्ट्रेशन होगा ज्वाइनिंग के बाद RCF पे, ठीक है, एक एज एन अप्रेंटिस, ठीक है। तो ये जो थी ये सारी मेन मेन डिटेल मैंने इस वैकेंसी से रिलेटेड आपको बता दी है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो इसके लिए ज़रूर अप्लाई कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो इसमें इंटरेस्टेड हो। एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू वैकेंसी के साथ। Thank you.